वाड़ी पुलिस स्टेशन क्षेत्र के वडधामना से एक माह पहले दो नाबालिग गायब होने की शिकायत पुलिस को 30 जुलाई को प्राप्त हुई। एक नाबालिग उत्तर प्रदेश झांसी से अपनी मौसी के यहाँ वडधामना आई थी। दोनों बहनों ने प्लान बनाकर दिल्ली तक गई। वहां पर आरोपी ग्राम गद्दीकर तहसील तहरोली जिला झांसी उत्तर प्रदेश निवासी अमित कुमार रामकिशन सिंह उम्र 18, राहुल लाल सिंह पाल उम्र 18 ने दोनों नाबालिग उम्र 16 को हिमाचल भगाकर ले गए। वाड़ी पुलिस ने दोनों आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर गिरफ्तार किया। प्राप्त जानकारी के अनुसार वर्धामना में उत्तर प्रदेश से 15 साल पहले एक परिवार स्थायी हुआ। उन्हें 16 साल की नाबालिग लड़की है। तीन माह पहले उत्तर प्रदेश झांसी से मौसी के यहाँ नाबालिग लड़की वर्धामना आई। आरोपी व नाबालिग लड़कियां एक ही गांव की रहने से उनके मोबाइल पर बातचीत होती थी। इस बात का फायदा उठाकर दोनों आरोपियों ने दोनों नाबालिग को लालच देकर दिल्ली बुलाया। आरोपियों के झांसे में आकर दोनों नाबालिग ने जाने का निर्णय लिया। दोनों nagpur रेलवे स्टेशन से सीधे दिल्ली निजामुद्दीन रवाना हुई। नाबालिग दोनों लड़कियां घर से गायब होने से मां-बाप के होश उड़ गए। वह सीधे वाड़ी पुलिस स्टेशन में 30 जुलाई को शिकायत दर्ज की। वाड़ी पुलिस ने मामले को गंभीरता से लेकर मामले की जांच शुरू की। एक महीने तक लगातार साइबर के अश्विन की मदद से परिवार के मोबाइल ट्रेस किए गए। नाबालिग का लोकेशन हिमाचल प्रदेश के तहसील बद्दी जिला सुलान का लोकेशन मिला। लोकेशन मिलते ही पुलिस वाड़ी से 29 अगस्त को PSI Ganesh Munde, head constable Sunil Maske, Sunil Nat, Rani Karade हिमाचल प्रदेश की ओर रवाना हुई। हिमाचल प्रदेश के बद्दी गांव में दोनों आरोपी थे। पुलिस से बचने के लिए बार-बार अपने पास के मोबाइल को ऑन ऑफ करती थी, जिसके कारण पुलिस को कुछ हद लोकेशन मिलने परेशानी हुई। फिर भी पुलिस ने हिमाचल प्रदेश पुलिस की मदद से आखिरकार दो दिनों के प्रयास के बाद दोनों नाबालिग के साथ दोनों आरोपियों को धर दबोचा। तीन अगस्त को चोरों को वाड़ी थाने लाया गया। दोनों नाबालिग nagpur से ट्रेन से दिल्ली निजामुद्दीन गई। वहां पर दोनों आरोपी आए। वहां ट्रेन से चारों हिमाचल प्रदेश के बद्दी में गए। वहां कंपनी में काम करने के इरादे से गए। करीब एक माह तक रहे भी। उन्हें लगा कि अब अपने बारे में कोई हलचल नहीं है, लेकिन वाड़ी पुलिस ने वहां पर पहुंचते ही चारों के होश उड़ गए। फिरियादी की शिकायत पर वाड़ी पुलिस ने तीन सौ तिरसठ बानवे चौंतीस के तहत आरोपी अमित कुमार रामकिशन सिंह व राहुल लाल सिंह पाल के खिलाफ मामला दर्ज कर शनिवार को कोर्ट में खड़ा किया। आरोपियों के परिवार से कोई आगे नहीं आने से दोनों को एमसीआर में जेल भेजा गया। वहीं दोनों नाबालिग लड़कियों को सूचना पत्र देकर उनके परिवार के हवाले किया। परिवार ने वाड़ी पुलिस का शुक्रिया अदा किया। पीआईएस प्रदीप सूर्यवंशी के मार्गदर्शन में पीएसआई गणेश मुंडे की टीम ने कार्रवाई को अंजाम दिया। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।